महाराष्ट्र में कांग्रेस और एनसीपी में तनाव को लेकर बात की जाए तो इस वक्त सबसे बड़ी खबर आई है। जी हां, आपको बताना चाहेंगे सबसे ज्यादा स्टेटमेंट इस वक्त चर्चा का विषय बन गया है। चर्चा का विषय बन गया है एनसीपी और कांग्रेस के बीच तनाव। वल वजह इसकी क्या बताई जा सकती है, जरा जान लीजिए। महाराष्ट्र में कांग्रेस एनसीपी में तनाव की बातें क्यों कही जा रही है? दरअसल एनसीपी के प्रमुख चीफ sharad pawar ने हाल ही में बीजेपी की जमकर तारीफ की, क्योंकि कहीं ना कहीं navneet rana के बाद उनका बीजेपी की तारीफ में बोलना काफी ज्यादा देखा जाए तो चर्चा का विषय बना। सीएम उद्धव ठाकरे के खिलाफ बीजेपी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हो या फिर बीजेपी के साथ खड़ी रहने वाली मोदी भक्त navneet rana हो, लगातार हमला बोलती नजर आई लाउड स्पीकर आसान मामले पर। और इन सब के बीच राजद्रोह के आरोप में जेल में कैद रहने वाली navneet rana के जेल से निकलने के बाद आरोप पे आरोप महाराष्ट्र पुलिस और सीएम उद्धव पर लगाना जारी है, उन्हें गिरफ्तार करवाने की मांग जारी है। इन सब के बीच राजद्रोह देशद्रोह के मामले पर केंद्र सरकार के पहल से काफी खुश sharad pawar ने मोदी अमित शाह की तारीफ की। ऐसे में कहीं ना कहीं सवाल आपके जहन में होगा कि आखिर तारीफ करते हुए क्या कहना चाहते हैं एनसीपी नेता। इस बीच sharad pawar का झुकना और अब देखिए जरा ajit pawar के स्टेटमेंट आना चर्चा का विषय बना है। जी हां, आपको बता दें स्थानीय चुनाव को लेकर कांग्रेस एनसीपी के बीच तनातनी बड़ी होती जा रही है। राज्य के मुख्यमंत्री ajit pawar ने बीते गुरुवार को कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले द्वारा की गई टिप्पणी का जवाब दिया। अब पटोले ने ये कहा था बुधवार को कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के लोग हाथ मिलाकर हमारे कार्यकर्ताओं में पैठ बनाने का प्रयास कर रहे हैं। ये पीठ में छुरा घोंपने जैसा है, हम उन्हें जवाब मांगेंगे जल्दी उनसे। ajit pawar ने इसमें कहा, नाना पटोले का ये बयान हास्यास्पद है, हम कभी भी पीठ में खंजर या तलवार घोंपने वाली भाषा का इस्तेमाल नहीं करते। ajit pawar ने कहा कि नाना पटोले पहले कांग्रेस में थे, फिर वे बीजेपी में शामिल हो गए और फिर वहां कुछ दिन रहने के बाद कांग्रेस में लौटा। हमें उनके राजनीतिक परिवर्तन के इतिहास को भी देखना चाहिए। और इसके बाद ajit pawar ने खोलकर स्टेटमेंट देते हुए कहा, सुर्खियां बटोरने के लिए खंजर घोंपने वाले बात अच्छी है, लेकिन तीनों दल मिलकर काम कर रहे हैं। राज्य स्तर के फैसले राज्य के नेताओं द्वारा किए जा रहे हैं, जिला स्तर पर अलग अलग चीजें हो रही हैं। हम इसे बहुत अधिक महत्व नहीं देना चाहते। जिम्मेदार नेताओं को जिम्मेदारी से बोलना चाहिए। ajit pawar देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं झुकते हुए नजर आए हैं। ajit pawar का यहाँ पर झुकना साफ नजर आ रहा है। कहीं ना कहीं sharad pawar के बाद ajit pawar भी navneet rana बीजेपी के समर्थन वाले लोगों के साथ सपोर्ट में, बल्कि शिवसेना गठबंधन सरकार में होते हुए भी कहीं ना कहीं कांग्रेस के विरोध में खड़े नजर आए। स्थानीय निकाय चुनाव में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानेंगे, ये भी कह दिया उप मुख्यमंत्री ajit pawar ने। नगर निगम चुनाव को लेकर यहाँ पर navneet rana जो पहले ही भिड़ चुकी है शिवसेना सरकार के खिलाफ, उनके लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को स्वीकार करने की बात कह चुकी navneet rana के बाद ajit pawar भी यही कहते हैं। और ऐसे में मध्य प्रदेश के पैटर्न को फॉलो करना चाहते हैं। ajit pawar ने जब ये कहा तो साफ बात होता है, मध्य प्रदेश में भाजपा सरकार है। ajit pawar ने स्पष्ट किया कि जिला स्थानीय स्तर पर अलग अलग फैसले किए जा सकते हैं। मालूम चलता है कि बीजेपी की आगे गिर रहे हैं वो। तो यहाँ पर साफ आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं ajit pawar भी शरद के बाद बीजेपी नवनीत के स्टेटमेंट्स के बाद झुकते हुए नजर आ रहे हैं। next9news से तृप्ति की रिपोर्ट।